हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल logic Pathshala में। तो आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आई हूँ Monthly current affairs. तो आज करेंगे January 2023 के फुल मंथ के current affairs, जिसमें हम कवर करने वाले हैं appointments, award honours and book authors. तो ये आपका Monthly current affairs का लास्ट पार्ट है। अगर आप बाकी पार्ट्स को भी देखना चाहते हैं तो मंथली जो current affairs की प्लेलिस्ट है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, आप चैनल पे भी चेक कर सकती हैं। वहाँ पे आपको जनवरी के जो बाकी अदर पार्ट्स हैं जिसमें हमने अलग-अलग सेक्शंस को कवर किया है वो सभी आप वहाँ पे देख सकती हैं। तो देखिए, जब आप सब पार्ट्स को कंप्लीट देखेंगे तभी आप एक Monthly current affairs को अच्छे से कवर कर पा-, कर पाएंगे। तो इसलिए फ्रेंड्स मैं आपसे ये आपको एडवाइस देना चाहूँगी कि आप लोग ज़रूर बाकी पार्ट्स को भी कवर अप करें। और यहाँ पर मैं आपको ट्रिक्स से भी याद कराऊंगी, जहाँ जहाँ ट्रिक्स आपको ज़रूरी लगेंगी आपके लिए वहाँ वहाँ आपको सभी ट्रिक्स भी बताई जाएंगी कि कैसे आप इन Appointments को, अवार्ड्स को, बुक्स को याद कर सकते हैं। तो चलिए अब बिना देरी से आज के इस क्लास को शुरू करते हैं। पीडीएफ आप लोगों को मैं बता दूं टेलीग्राम पर मिल जाएगा, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। आप लोग डायरेक्टली टेलीग्राम पर सर्च भी करेंगे logic Pathshala 16 तो आपको हमारा ग्रुप मिल जाएगा, इसको ज्वाइन करें। पीडीएफ सभी अवेलेबल हैं इस ग्रुप पे। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपॉइंटमेंट से। फर्स्ट क्वेश्चन है, Bandhan Bank has launched its जहां बंधन वहां ट्रस्ट कैंपेन। तो अभी बंधन बैंक ने देखिए अपना इस कैंपेन जो है इसे लॉन्च किया और इस कैंपेन के लिए किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया है? आंसर हो जाएगा सौरव गांगुली को अपना ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया है। किसने? बंधन बैंक ने। अब देखो इसे कैसे हम एसोसिएट करेंगे, तो मैं आपको दो तरीके बता दूंगी, आपको जो सही लगेगा जो आसान लगेगा आप उसे यूज़ कर लीजिएगा। सबसे पहले देखिए गांगुली से गैंग ले लीजिए, ठीक है, गैंग। जैसे गैंग में अगर आप गैंग का नाम आता है तो एक साथ कई सारे लोग होते हैं तभी गैंग बनता है। और बंधन में अगर हम बैंड की बात करें तो बैंड में भी कई सारे लोग होते हैं जिसे हम बैंड बोलेंगे, ठीक है। तो ऐसे भी कनेक्ट हो सकता है। या अगर हम कनेक्ट करना चाहें तो सौरभ में रब आ रहा है, तो रब से जो हमारा बंधन है वो एक, एक तो अटूट होता है, है ना, कि रब के साथ हम कनेक्ट कर पाते हैं। तो आप इसे ऐसे भी एसोसिएट कर सकते हैं। बंधन बैंक की शुरुआत हुई थी 2001 में। इसके फाउंडर चंद्रशेखर घोष हैं और इसके एम डी सी ओ भी चंद्रशेखर घोष ही हैं। हेडक्वार्टर है इसका कोलकाता में और इसके चेयरपर्सन हैं अनूप कुमार सिन्हा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has been appointed as a chairman of Amul. तो अमूल के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर है श्यामल भाई बी पटेल। देखिए अपॉइंटमेंट से आपको डायरेक्ट ही क्वेश्चन बनेगा, कोई घुमा फिरा के क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, इसलिए आपको कोई कीवर्ड ऐसा पकड़ लेना है कि आप इसे डायरेक्ट एसोसिएट कर सकें। तो इसे कैसे एसोसिएट कर सकते हैं आप? ऐसा इमेजिन, आप ऐसा ले सकते हैं कि शाम को सभी भाई लोग अमूल की आइसक्रीम खाने जाते हैं, तो उनका एक प्लान रहता है कि चलो भाई शाम हो गई, अब सभी भाई लोग जो है वो आइसक्रीम खाने चलते हैं और कौन सी खाएंगे? अमूल की खाएंगे। तो ऐसे आप इसे एसोसिएट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, who has been appointed as a director general of the border security force.
तो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के अभी जो महानिदेशक अपॉइंट हुए हैं उनका नाम क्या है? सुजोय लाल थाउसेन। तो इसे कैसे एसोसिएट करेंगे? देखिए बॉर्डर की सिक्योरिटी बहुत ज़रूरी है, है ना। तो वहाँ पे सेना, ऐसे कर लो, सेन से सेना बना लो कि सेना को वहाँ पे अपॉइंट किया जाता है ताकि बॉर्डर की सिक्योरिटी बनी रहे। तो वहाँ पे वो लोग बहुत मेहनत करते हैं, मतलब वो जॉय नहीं ले पाते, इंजॉय नहीं कर पाते ज़्यादा, क्योंकि उन्हें डटे रहना पड़ता है वहाँ पे पूरी नज़र गड़ा के कहाँ पे, बॉर्डर पे। तो दो देखो यहाँ पे हमने कीवर्ड पकड़ लिए, तो इससे हम एसोसिएट कर सकते हैं। सुजोय लाल थाउसेन ने सक्सीड किसे किया है? पंकज कुमार सिंह, इनकी जगह पर ये अपॉइंट हुए हैं। Next question, who has been elected as a speaker of the US House of Representatives? तो अमेरिकी प्रतिनिधि सभा के जो भी अध्यक्ष अपॉइंट हुए हैं उनका नाम है केविन मैकार्थी। तो इसे हम ऐसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं। आप, आप ऐसे सोचिए कि भाई देखिए ये यूएस में रिप्रेजेंट करने जा रहे थे, यानी अमेरिकी प्रतिनिधि सभा के अध्यक्ष बने, तो जब वो वहाँ पे रिप्रेजेंट करने जा रहे थे तो वो किससे जा रहे थे? अपनी कार से जा रहे थे, ठीक है। तो कार से हमारा हो गया हमारा मैकार्थी में हमने कीवर्ड पकड़ लिया, क्योंकि पूरा नाम आप नहीं रिलेट कर पाएंगे, इसलिए आपको सिर्फ एक कीवर्ड यानी छोटा सा हिंट ले लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been appointed as the head of the new economic advisory council of Maharashtra? तो जो महाराष्ट्र की नई इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल है उसके प्रमुख के रूप में अपॉइंट किसे किया गया है? एन चंद्रशेखरन। तो इसे हम ऐसे याद कर सकते हैं, देखिए महाराष्ट्र में हम महान राष्ट्र की बात कर सकते हैं कि अगर हम महान राष्ट्र की इकोनॉमी अच्छा इकोनॉमी चाहते हैं तो उसके लिए चंद एडवाइस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको उसके लिए क्या करना होगा, मेहनत भी करनी पड़ेगी। कि ऐसा नहीं कि बस चंद एडवाइस से ही इकोनॉमी अच्छी हो जाएगी, नहीं। तो चंद्र से हमारा हो जाएगा चंद्रशेखरन। जो नई एडवाइजरी काउंसिल है ये एक प्राइवेट रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के रूप में काम करेगी, जो फोकस करेगा जो इश्यूज़ हो हैं जो कि एग्रीकल्चर से संबंधित है, बैंकिंग से, इंजीनियरिंग, एजुकेशन, तो इन सभी से संबंधित जो भी इश्यूज़ हैं उन पर ये एडवाइजरी जो काउंसिल है ये फोकस करेगी। अगला क्वेश्चन है, who has been appointed as a managing director and CEO of the Bombay Stock Exchange Limited? BSE के जो अभी मैनेजिंग डायरेक्टर बनी है उनका नाम है सुंदर रमन राममूर्ति। तो देखिए आप बॉम्बे की बात करते हैं तो बॉम्बे आ, आ, हमारे दिमाग में आएगा तो हम बहुत ही सुंदर एक तरीके से हम उसको इमेजिन करेंगे। तो बस यहाँ से आप इसको कीवर्ड को पकड़ लो, सुंदर को। बैंकिंग सेक्टर में मैंने रिवीजन के लिए कुछ और Appointments रखे हैं, जैसे सूर्योदय स्मॉल फाइनेंस बैंक के एमडी सीईओ बने थे, दोबारा इन्हें रिपॉइंट किया गया है Bhaskar Babu Ramachandran. Equitas small finance bank के एमडी सीईओ बने PN Vasudevan. SBI funds के एमडी सीईओ बने Shamsher Singh. Federal Reserve Bank of New York के पहले वाइस प्रेसिडेंट सीओओ बने हैं, कौन बनी है? सुष्मिता शुक्ला।
आरबीआई के सेंट्रल बोर्ड के डायरेक्टर बने हैं विवेक जोशी। तो बार बार देखिए फ्रेंड्स, अगर आप पढ़ेंगे तो डेफिनेटली आपको याद हो सकती हैं सभी चीज़ें। और अगर फ्रेंड्स आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। अगला क्वेश्चन देखिए, Ajay Kumar Srivastava has been appointed as managing director and CEO of which of the following bank. तो क्वेश्चन थोड़ा सा उलट के पूछ लिया आप लोगों से, उनका नाम बता दिया। पूछा गया कि कौन से बैंक में इनको as a managing director appoint किया गया है, तो ये इंडियन ओवरसीज़ बैंक के बने हैं मैनेजिंग डायरेक्टर। तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं, देखिए आप इंडियन हैं, जैसे आप अजय को किसी को इमेजिन कर लो कि भाई वो हैं तो इंडियन, फिर वो ओवरसी चले गए, मतलब एक तरीके से बाहर चले गए, ऐसा इमेजिन करो। लेकिन वास्तव में तो वो कौन है, वास्तव में तो वो इंडियन ही है ना, लेकिन फिर भी वो इंडियन के बाद वो बाद में विदेश में रहने लगे, लेकिन फिर भी हम उन्हें मूल रूप से मानेंगे वास्तव में इंडियन। तो वास्तव और अजय दो वर्ड यहाँ से हमने रिलेट किए हैं। इन्होंने रिप्लेस किसे किया है, पार्थ प्रतिम सेनगुप्ता को। थर्टी फर्स्ट दिसंबर को ये इनका टेन्योर एंड हो गया था, उसके बाद ये अपॉइंट हुए हैं। Next question, retired army general Petr Pavel ये किस कंट्री के प्रेसिडेंट के रूप में इन्हें इलेक्ट किया गया है? तो पेट्र पावेल बनी है चेक रिपब्लिक के एज अ प्रेसिडेंट। तो ऐसे कैसे एसोसिएट करेंगे, देखिए पेट ले लीजिए यहाँ से, जस्ट फॉर ट्रिक, ठीक है। किसी का भी अगर पेट हो, किसी के पास भी, देखिए मान लीजिए अगर आपके पास ही पेट हो तो आपको उनको चेक करना होता है कहीं उनकी तबीयत तो ख़राब नहीं हो, कि वो अपने मुंह से तो बता नहीं पाएंगे, तो आपको उनके ऊपर ध्यान देना पड़ेगा कि कहीं उनको कुछ प्रॉब्लम तो नहीं हो रही, कोई दिक्कत तो नहीं हो रही। तो आपको उनको समय समय पर या तो चेकअप कराते रहना चाहिए या खुद भी चेक करते रहना चाहिए, तो जिससे हम याद कर सकते हैं चेक रिपब्लिक। चेक रिपब्लिक ये आप देख सकते हैं यूरोप कॉन्टिनेंट में है, कैपिटल है प्राग, करेंसी है कोरोना, प्राइम मिनिस्टर पेट्रो फियाला है यहाँ पे, सेम सेम से नाम है, और प्रेसिडेंट है Petr Pavel. Next question, who has been appointed as a chairman of the atomic energy regulatory board? तो परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? आंसर है दिनेश कुमार शुक्ला। अब यहाँ से हम हिंट के तौर पे एटॉमिक से एट, आ, एक एटम बॉम्ब की बात करते हैं कि एटम बॉम्ब की बात करें तो दिन दहाड़े तो अब कोई एटम बॉम्ब फो, फोड़ेगा नहीं कि एकदम से गया और दिन में एटम बॉम्ब रख के फोड़ दिया, है ना। तो आप इसे ऐसे एसोसिएट कर सकते हैं, दिन से थोड़ा सा एटम बॉम्ब से हमारा एटमिक बन जाएगा और दिन का मतलब हो गया Dinesh. Atomic energy regulatory board जो है इसकी स्थापना 15 नवंबर 1989 को हुई थी भारत के राष्ट्रपति के द्वारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has assumed the command of the Indian Air Force Western Air Command recently? तो भारतीय वायुसेना की जो वेस्टर्न एयर कमांड है देखिए उसकी कमान किसने संभाली है, तो कौन अपॉइंट किए गए हैं? Answer is Pankaj Mohan Sinha. और पंकज मोहन सिन्हा ने सक्सीड किया है एयर मार्शल एस प्रभाकरन जी को। तो अब कैसे हम याद करेंगे, तो एयरफोर्स की अगर हम बात करें तो बहुत ही फ़नी सी ट्रिक मैं इसकी आपको बताना चाहूँगी कि एयरफोर्स में खाली एक वेस्टर्न एयर कमांड ऐसी थी या वेस्टर्न वाली एयरफोर्स ऐसी थी जहाँ पे मिलता था पान। तो ये बात को हम, ये बात क्या हुई, हमारे, हमको इस बात ने मोह लिया कि भाई क्या बात वहाँ पे पान मिलता है। ऐसी थोड़ा सा फ़नी ट्रिक आप यूज़ करेंगे तो आपको याद हो जाएगा। देखिए पान से पंकज और मोह से मोहन हो जाएगा। और कौन सी कौन सी कमांड में मिल रहा था, जो वेस्टर्न एयर वाली कमांड थी वहाँ पान मिल रहा था। इस बात को हम, इस ये जो बात थी इसने हमें मोह लिया। अगला क्वेश्चन है, who has been appointed as a new chief economic economist of the Organisation for Economic Cooperation and Development. तो जो OECD है इसकी नई मुख्य अर्थशास्त्री कौन अपॉइंट हुई हैं? सही आंसर है क्लेयर लुम्बार्डली जो है इनको अपॉइंट किया किया गया है। तो देखिए अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन है जो इकोनॉमिक सहयोग और डेवलपमेंट की बात कर रही है ना, विकास की बात कर रही है, तो उसको क्या होना होगा, अपनी उसको क्लियर होना पड़ेगा। बिल्कुल क्लियर का मतलब उसको हर चीज़ क्लियरली पता होनी चाहिए कि जो इकोनॉमी है किस पूरा हिसाब उनको क्लियर होना चाहिए, तभी वो डेवलपमेंट कर सकते हैं। तो क्लियर से हमारा हो जाएगा यहाँ पे क्लियर लोम्बार्डली। इन्होंने रिप्लेस किया है फ्रांस की लॉरेंस बुने को, जो कि 2018 से जो है इस पोजीशन पे थी। OECD की स्थापना 1960 में हुई, हेडक्वार्टर है पेरिस में, मेंबर कंट्रीज हैं 38। Next question, who has been appointed as interim chief executive officer of Bharat Pay? Bharat Pay के जो अंतरिम मुख्य कार्यकारी अधिकारी अपॉइंट हुए हैं उनका नाम क्या है? नलिन नेगी। तो देखिए आजकल तो क्या करते हैं, जब नेग लेते हैं, नेगी से आप नेग से नेक बना लो, कि इतना ऑनलाइन का ज़माना हो गया कि नेक में भी लोग कहते हैं कि भैया भारत पे से पे कर दो, है ना, नेक आप ऑनलाइन ही कर दो ट्रांजेक्शन। तो इतना ज़्यादा जो है वो आजकल ऑनलाइन का ज़माना हो गया। तो ऐसे हम एसोसिएट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has assumed the charge as a secretary general of the Asian Pacific Postal Union. तो अभी एशियन पैसिफिक पोस्टल यूनियन के महासचिव कौन अपॉइंट हुए हैं? Doctor Vinay Prakash Singh. Next question देखिए, who has been appointed as a new chief executive officer of Bank of Singapore. Bank of Singapore के जो नए सीईओ अपॉइंट हुए हैं उनका नाम है जेसन मू।
देखिए कैसे एसोसिएट करेंगे, जैसे मान लीजिए कोई अंकल है, उनका बेटा अगर सिंगापुर में रहता है तो ऐसा कहते हैं ना कि अरे मेरा सन तो सिंगापुर में रहता है, उसको बैंक में वहाँ पे जॉब करता है, या ऐसे एसोसिएट कर लीजिए कि उसको तो सिंगापुर में बैंक में बहुत पैसा पड़ा है। कई लोग शेखी भी मारते हैं बहुत ज़्यादा, लेकिन लोगों की बातें होती हैं कहने की, बढ़ाई भी ज़्यादा करते हैं। तो ऐसे इमेजिन कर लो थोड़ा सा कि भाई कोई सन है जो कि कहाँ रहता है, सिंगापुर में रहता है, उसके बैंक में बहुत पैसा है, ठीक है। तो बैंक ऑफ सिंगापुर सन से हो जाएगा जेसन मू। अगला क्वेश्चन है, who has been appointed as a vice chairman of the All India Gem and Jewellery Domestic Council. तो अभी इसके जो वाइस चेयरमैन यानी उपाध्यक्ष अपॉइंट हुए हैं उनका नाम है संयम मेहरा। जब भी हम ज्वेलरी लेने जाते हैं, कोई जेम खरीदेंगे, रत्न खरीदेंगे, तो बहुत ही आराम से, बहुत ही संयम से खरीदते हैं, है ना, क्योंकि भाई मेहनत का पैसा होता है, या कह लीजिए कि अब हमने एक बार कोई ज्वेलरी ले ली, ऐसा नहीं कि अरे पसंद नहीं आया फिर दूसरी लेंगे, नहीं, क्योंकि बहुत महंगी होती है। तो हम बहुत संयम रख के पसंद करते हैं, आराम से पसंद करते हैं। अगला है, who has been appointed as a managing director and CEO of the Paytm Payments Bank Limited. तो जो अभी पेटीएम पेमेंट्स बैंक लिमिटेड के एमडी सीईओ बनी हैं उनका नाम है सुरेंद्र चावला। तो ऐसे आप एसोसिएट करें कि आप चावल लेने गए हैं, तो जब आप चावल लेने गए हैं तो आपने पेमेंट कैसे किया, पेमेंट कैसे किया, पेटीएम से करा, तो बस हो गया ना एसोसिएट, चावल से सुरेंद्र चावला हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, न्यूट्रिशन कंपनी है Herbalife nutrition India private limited, इन्होंने अपनी न्यूट्रिशनल स्पॉन्सरशिप के लिए किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया है? तो इन्होंने स्मृति मंधाना को जो है अपना ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया है। जब हम न्यूट्रिशन की बात करते हैं देखिए, तो हमारी स्मृति यानी हमें अपनी जो न्यूट्रिशन, अगर हम एक चार्ट अगर हमारा दिया गया है न्यूट्रिशन, तो उसको हमें याद रखना है कि हमें किस टाइम क्या लेना है, कि ब्रेकफास्ट में हमें ये करना है, तो उसको हमें अपनी स्मृति में फिक्स कर लेना है, ठीक है। ऐसे एसोसिएट आप कर सकती हैं। यहाँ आप और ब्रांड एम्बेसडर रिवीजन कर सकते हैं, जैसे अभी मैंने आपको बताया था कि बंधन बैंक के एम्बेसडर बने सौरव गांगुली, अनुष्का शर्मा को प्यूमा इंडिया का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया, दीपिका पादुकोण बनी American furniture retailer Pottery Barn के ब्रांड एम्बेसडर, विराट कोहली बने wearable smart watch leader Noise के एम्बेसडर, प्रसून जोशी उत्तराखंड स्टेट के एम्बेसडर बने, जाह्नवी कपूर मैरिको सफोला फिटीफाई की जो है वो ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट हुई हैं। अगला क्वेश्चन है friends, who has been appointed as a director of Meta's global business group in India. Bharat में मेटा के ग्लोबल बिजनेस ग्रुप के निदेशक के रूप में किसे अपॉइंट किया गया है? सही आंसर है विकास पुरोहित को।
Next question, who has been appointed as the new chief technologist of NASA? तो नासा के जो नए मुख्य प्रौद्योगिकीविद यानी चीफ टेक्नोलॉजिस्ट अपॉइंट हुए हैं उनका नाम है ए सी चरणिया। अच्छा, ये नासा के टेक्नोलॉजिस्ट हैं, है ना। तो इन्होंने क्या किया, एक एक चरण जो है ना उसको पास किया, एक एक चरण का मतलब स्टेप पास किया और उसके बाद ही नासा में अपॉइंट हुए। ऐसे आप एसोसिएट कर सकते हैं। इन्होंने जो है वो एक अनदर इंडियन अमेरिकन साइंटिस्ट वहाँ पे थे भव्य लाल, उनको जो है वो इन्होंने रिप्लेस किया है। अगला क्वेश्चन है, who has been appointed as a chairman of the senior selection committee of BCCI. तो बीसीसीआई की जो वरिष्ठ चयन समिति है उसके अध्यक्ष के रूप में अपॉइंट किसे किया गया है? चेतन शर्मा। देखिए बीसीसीआई के सीनियर सिलेक्शन कमेटी, क्योंकि इनका जो चेतन कहते हैं ना, दिमाग बहुत ज़्यादा इनका चतुर था, तेज़ था, चेतन इनका अच्छा था, तो इसलिए इनको सीनियर सीनियर वाली कैटेगरी में अपॉइंट किया है बीसीसीआई ने। अगला क्वेश्चन है, who has been appointed as a new chief executive officer of Vedanta Cairn oil and gas. तो इसके जो अभी हाल ही में सीईओ अपॉइंट हुए हैं इनका नाम है निक वॉकर। तो अब देखो ऑयल से यहाँ रिलेट कर लो, क्योंकि अब और तो इतना ज़्यादा टर्म हम नहीं ले पाएंगे। अगर ऑयल कहीं गिरा पड़ा है तो वहाँ पे आप सही से वॉक नहीं कर पाओ, क्योंकि आपका पैर जो है वो फिसलता है ऑयल पे, ठीक है। तो ऑयल और वॉक को हमने एसोसिएट कर लिया, तो इससे हमारा एक एक इमेजिन एक इमेज बन जाएगी, तो हम आसानी से टिक लगा सकते हैं एग्जाम में। नेक्स्ट देखिए, who has been appointed as a deputy national security adviser in the national security council secretariat. तो ये उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार बनी है, इनका नाम है पंकज कुमार सिंह। और जो हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं उनका क्या नाम है? अजीत डोभाल। दोनों याद रखिएगा। नेक्स्ट है, who has been appointed as a new chief executive officer of Cognizant. तो कॉग्निजेंट के जो नए सीईओ बने हैं उनका नाम है रवि कुमार। रवि कुमार ने सक्सीड किसे किया है? ब्रायन हम्फ्रीज की जगह पे ये अपॉइंट होंगे। ये 15 मार्च 2023 को रिटायर हो जाएंगे, उसके बाद में अपॉइंट होंगे कौन? रवि कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेलंगाना के जो नए चीफ सेक्रेटरी अपॉइंट हुए हैं उनका नाम क्या है? तो फ्रेंड्स इनका नाम है ए शांति कुमारी। तो ए शांति कुमारी तेलंगाना की बनी है नई मुख्य सचिव। तो आप इसको इमेजिन करो कि कोई एक लड़-, किसी लड़की या वुमेन को आप इमेजिन करो कि जिस जो हमेशा अपने बालों में तेल लगाए रहती थी, बहुत ही शांत स्वभाव की थी, और लेकिन उसका सीक्रेट क्या था कि वो गाना बहुत अच्छा गाती थी। तो देखो सब कुछ रिलेट हो गया, तेल, गाना, तेलंगाना, सीक्रेट भी हो गया, तो जिससे आप एसोसिएट कर पाएंगे कि चीफ सेक्रेटरी की बात हो रही है, और शांति से हो गया हमारा ए शांति कुमारी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been appointed as the new chief of the directorate general of civil aviation. नागरिक उड्डयन महानिदेशालय के जो नए प्रमुख अपॉइंट हुए उनका नाम है विक्रम देव दत्त। अच्छा, यहाँ से उड्डयन से उड़ना ले लो, और यहाँ से देव ले लो कि देवता लोग तो हर जगह उड़ के ही पहुँच जाते थे, बस इजीली आप एसोसिएट कर पाएंगे। Who has been appointed as the director of the National Health Authority? राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण के जो निदेशक अपॉइंट हुए हैं उनका नाम है friends Praveen Sharma. Next question है, Aruna Miller has become the first Indian American politician to be sworn is as a lieutenant governor of which state of USA? तो ये अमेरिका के किस राज्य के लेफ्टिनेंट गवर्नर के रूप में शपथ लेने वाली पहली भारतीय अमेरिकी पॉलिटिशियन बनी है? इन्होंने शपथ ली है अमेरिका की मैरीलैंड स्टे-, स्टेट की। तो देखो मैरी, मैरीलैंड से आप मैरी ले लो कि किसी से जब शादी करते हैं तो उससे पहले हम क्या करते हैं, उससे मिलते हैं। ऐसा नहीं कि डायरेक्ट ही शादी कर लोगे, मिलोगे ना पहले, अच्छे से बातचीत करोगे, तो मिलने से मिल से हो जाएगा मिलेर। अगला क्वेश्चन है, who has been appointed as the new CEO of the JP Morgan Chase and Co India? तो जो इसके नए सीईओ अपॉइंट हुए हैं उनका नाम क्या है? प्रभदेव सिंह। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे सभी Appointments. अब आते हैं Awards and Honours के ऊपर। तो सभी अवार्ड्स को हम कवर करेंगे। पहला क्वेश्चन है, असम का स्टे-, असम स्टेट का जो हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है जो कि है फ्रेंड्स असम वैभव, तो ये अवार्ड किससे, इस अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? ये अवार्ड मिला है डॉक्टर तपन सैकिया को। तो क्यों मिला है? देखिए कैंसर की ट्रीटमेंट में जो उनका कंट्रीब्यूशन रहा है उसके लिए इनको असम वैभव अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अब यहाँ पे आपको और भी पॉइंट ध्यान रखने हैं, जैसे असम सौरभ ये असम का सेकंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। इस अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? कृष्णा रॉय, गिलबर्टसन संगमा, नयनमोनी साइकिया, डॉक्टर बिनोई कुमार साइकिया और डॉक्टर शशिधर फूकन को। असम गौरव की बात करें तो ये असम का तीसरा हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड और इससे 15 लोगों को सम्मानित किया गया है। Next question, which state has won the UN Habitat's World Habitat Award 2023 for Jaga Mission? तो जागा मिशन के लिए जो ये UN Habitat World Habitat Award ये किस स्टेट ने जीता है? सही आंसर है उड़ीसा ने। देखिए जो जागा मिशन एक तरीके का स्लम अपग्रेडिंग प्रोग्राम है, इसमें जो स्लम ड्वेलर्स हैं, जो झुग्गीवासी हैं, उनके जीवन को सशक्त बनाना इसका उद्देश्य है। उड़ीसा का, अ, 2019 में उड़ीसा के जागा मिशन को वर्ल्ड हैबिटेट अवार्ड भी रिसीव हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which film has won eighteenth annual Golden Globe Award 2023 in the category of best motion picture drama? अब देखो कई स-, जब अवार्ड्स होते हैं इस तरीके के तो उसमें कैटेगरी वाइज हमें ध्यान रखने हैं। यहाँ पूछा गया है कि बेस्ट मोशन पिक्चर ड्रामा में जो annual global, अ, गोल्डन ग्लोब अवार्ड मिला है ये कौन से फिल्म को मिला है? द फेबलमेंस को।
ये सेरेमनी जो है वो 10 जनवरी को हुई थी और इस सेरेमनी को होस्ट किया था जेरोड करमाइकल ने। अब इस सेरेमनी में आपको अदर विनर्स भी ध्यान रखने हैं, जैसे बेस्ट मोशन पिक्चर अगर म्यूजिकल और कॉमेडी की बात करें तो किसे मिला है द बेंशीज ऑफ इनिशेरिन को। Best actress in a motion picture drama में मिला है केट ब्लैंचेट को। Best actor in a motion picture drama category में मिला है ऑस्टिन बटलर को। बेस्ट पिक्चर अगर एनिमेटेड कैटेगरी की बात करें तो उसमें बेस्ट पिक्चर का अवार्ड किसे मिला है? पिनोकियो को। तो इस तरीके से हमें अलग अलग विनर्स के बारे में ध्यान रखना है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, डॉक्टर पतंगराव कदम पुरस्कार किसे मिला है? तो ये अवार्ड किसे मिला है? अदार पूनावाला को। बात करें फ्रेंड्स ये अवार्ड इन्हें क्यों मिला है, तो कोविड नाइन्टीन के अगेंस्ट में लड़ाई में जो उनका योगदान रहा उसके लिए उनको ये अवार्ड मिला। पतंगराव कदम जो थे वो इंडियन पॉलिटिशियन थे, महाराष्ट्र स्टेट थे, तो उनकी मेमोरी में ही इस अवार्ड को सेटअप किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, S S Rajamouli film triple R has won best original song for which song at the eighteenth Golden Globe Award 2023 award ceremony. तो पहली बार हिस्ट्री में देखिए ऐसा हुआ है, तो इसलिए याद रखिएगा कि कौन से गाने को बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग का अवार्ड मिला, तो वो गाना है ट्रिपल आर मूवी का नातू नातू सॉन्ग। तो साउथ सिनेमा की जो फिल्म है ट्रिपल आर, इसने एक हिस्ट्री क्रिएट करी कि इन्होंने गोल्डन ग्लोब अवार्ड जीता है। ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। अगला क्वेश्चन है देखिए, who has been honoured with the lifetime achievement award at the opening ceremony of the fifteenth edition of the Jaipur International Film Festival. तो इस फेस्टिवल के उद्घाटन समारोह में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किसे किया गया है? अपर्णा सेन को। तो थोड़े से अवार्ड वाले क्वेश्चन देखिए डायरेक्टली याद करिएगा, मैं बुक्स में फिर आपको ट्रिक बता दूंगी। Who has been selected for the award for global leadership by the Harvard Law School Center in recognition of his lifetime service to the legal profession in the country and around the world. तो दुनिया भर में कानूनी पेशे के लिए जो उनकी देखिए लाइफ टाइम सर्विस रही है उसके लिए उनको अवार्ड मिला है। और किसे मिला है ये अवार्ड? धनंजय यशवंत चंद्रचूड़ को। ये इंडिया के फिफ्टीथ नंबर के जो हैं इस टाइम पे चीफ जस्टिस हैं। Which bank has awarded the best small bank award 2022? ये अवार्ड मिला है तमिलनाडु मर्केंटाइल बैंक को। बैंक ने एक लाख करोड़ रुपए से कम के बुक साइज वाले बैंकों की श्रेणी में जो है वो बेस्ट स्मॉल बैंक का अवार्ड जीता है। तमिलनाडु मर्केंटाइल जो बैंक लिमिटेड है इसकी स्थापना हुई थी 1921 में। उस टाइम पे इसका नाम नदार बैंक था, बाद में 1962 में इसका नाम चेंज करके हो गया तमिलनाडु मर्केंटाइल बैंक।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, seventy first annual Miss Universe pageant की विनर कौन रही? तो देखिए इस बार जो मिस यूनिवर्स बनी है फ्रेंड्स वो है फ्रेंड्स आर बोनी गैब्रियल। तो ये बनी फ्रेंड्स इस बार की मिस यूनिवर्स। सेकेंड प्लेस पे रही वेनेजुएला की अमांडा डूडामेल। इस बार जो कि मिस यूनिवर्स का जो पेजेंट हुआ था उसमें पहली बार मैरिड वुमेन्स और जो मदर्स हैं उनको भी अलाउ किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has received the first ever Federal Bank literary award 2023 for his autobiography Oren Venshthani Katha. तो इस अपनी ऑटोबायोग्राफी के लिए जो सबसे पहला फेडरल बैंक लिटरेरी अवार्ड जीता है ये किसने जीता है? के वेणु ने ये अवार्ड जीता है। Who has been awarded the Pravasi Bharatiya Samman Award for his contribution towards community welfare? तो सामुदायिक कल्याण के लिए जो उनका योगदान रहा उनके लिए प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार ये किसे मिला है? थिरु कुमार निदेशन को जो है ये अवार्ड मिला है। तो ये अवार्ड उनका कंट्रीब्यूशन जो कम्युनिटी के तरफ उनका कंट्रीब्यूशन रहा है उसके लिए उनको ये अवार्ड दिया गया। Next question, which state has received Subhash Chandra Bose Aapda Prabandhan Puraskar 2023? तो अपने राज्य में जो डिज़ास्टर मैनेजमेंट को उन्होंने बहुत ही बेहतरीन ढंग से देखिए उसको किया है, उसी के लिए उनको सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार मिला और ये अवार्ड मिला है उड़ीसा स्टेट को। Orissa state disaster management authority की स्थापना हुई थी 1999 में। तो अपने राज्य में इन्होंने डिज़ास्टर मैनेजमेंट को बहुत एक्सीलेंस तरीके से जो है वो किया है। Who has been awarded the Pandit Hari Prasad Chaurasia lifetime achievement award? ये अवार्ड मिला है फ्रेंड्स डॉक्टर प्रभा आत्रे को। डॉक्टर प्रभा आत्रे को अगर बात करें कौन थी, कौन है ये, ये इंडियन क्लासिकल वोकलिस्ट हैं किराना घराना से। इनको और भी कई जो है वो प्रेस्टिजियस अवार्ड्स मिले हैं, जैसे पद्मश्री मिला 1990 में, पद्म भूषण मिला इन्हें 2002 में, पद्म विभूषण इन्हें मिला था लास्ट ईयर ही 2022 में। तो याद रखिएगा ये सभी ईयर्स इंपॉर्टेंट हैं। Who has won the ISA Award 2021-22 for service to humanity, a top civilian award of Bahrain? तो बहरीन का ये शीर्ष नागरिक पुरस्कार है और ये अवार्ड मिला है डॉक्टर सेंदुक रोहित को। ये नेपाली ऑर्थ ऑर्थमोलॉजिस्ट हैं जिनको बहरीन का टॉप सिविलियन अवार्ड मिला। इन्हें गॉड ऑफ साइट भी कहा जाता है। इन्होंने एक लाख बीस हज़ार आँखों की रोशनी बचाने के लिए काफ़ी मतलब अहम भूमिका निभाई है। इसके अलावा इनको पद्मश्री अवार्ड भी मिला है। National Order of Merit of Bhutan, Ramon Magsaysay award भी इन्हें मिल चुका है।
अगला क्वेश्चन है, who was awarded the most distinguished scientist of the year 2022 at Vigyan Bhawan Delhi by the union minister Anurag Thakur. सबसे प्रतिष्ठित वैज्ञानिक का जो अवार्ड है, ये अवार्ड किसे मिला है? आर विष्णु प्रसाद को। ये अवार्ड रिकग्नाइज करता है किसी इंडिविजुअल को कि अलग अलग फील्ड में जो उनका कंट्रीब्यूशन रहा है, जैसे कल्चर, साइंस, स्पोर्ट, इनोवेशन, इन सभी क्षेत्रों में जो उनका कंट्रीब्यूशन रहा है उसके लिए ये अवार्ड दिया जाता है। Which railway station has been awarded the green railway state certification? तो ये अवार्ड किसे मिला है ग्रीन रेलवे स्टेशन सर्टिफिकेशन का? विशाखापट्टनम रेलवे स्टेशन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Aska police station in which district of Orissa was awarded the number one police station. ये उड़ीसा के गंजम डिस्ट्रिक्ट में है। देखिए अस्का पुलिस स्टेशन जिसको नंबर वन पुलिस स्टेशन का अवार्ड मिला। सेकंड नंबर पे उड़ीसा के गंजम डिस्ट्रिक्ट का पुलिस स्टेशन है गंगापुर। तीसरे नंबर पे है उत्तराखंड के चंपावत डिस्ट्रिक्ट का Banbasa police station. Next question है, the union ministry of home affairs has announced how many names for Padma Vibhushan. तो पद्म विभूषण के लिए कितने नामों की घोषणा की गई? याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है, टोटल छः नामों की घोषणा की गई है पद्म विभूषण के लिए, जिसमें से कौन कौन है? जाकिर हुसैन, एस एम कृष्णा, दिलीप महालनोबिस, श्रीनिवास वर्धन, मुलायम सिंह यादव एंड बालकृष्ण दोषी। छः में से तीन को मिला है पॉस्थ्यूमस ये अवार्ड। इसके अलावा पद्म भूषण की बात करें तो नौ लोगों के लिए पद्म भूषण के नाम दिया गया और पद्मश्री कितने को मिलेगा? 91 को। तो इस तरीके से आपको याद रखना है सिक्स नाइन नाइन्टी वन। टोटल की बात करें तो वन हंड्रेड सिक्स जो है वो पद्म अवार्ड्स के लिए अनाउंसमेंट की गई है। ये पद्म भूषण आप नौ लोगों के नाम यहाँ पे देख सकते हैं जिनको पद्म भूषण अवार्ड दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे अवार्ड्स के क्वेश्चंस भी कंप्लीट होते हैं। अब आती हैं बुक्स एंड ऑथर्स के बारे में। पहले क्वेश्चन है, बुक का नाम है Irrfan Khan a life in movies. ये बुक किसने लिखी है? तो फ्रेंड्स ये बुक लिखी है शुभ्रा गुप्ता ने। अब इसको याद कैसे करेंगे देखिए, तो देखिए इसमें ऐसे हम याद करेंगे लाइफ इन मूवीज़, यानी मूवीज़ में जो लाइफ दिखाई जाती है ना वो ऐसे दिखाते हैं ना कि पहले अगर सब कुछ बुरा भी हो रहा है तो सब कुछ बहुत ही अच्छा हो जाता है, मतलब एकदम शुभ हो जाता है। तो रियल लाइफ में ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं है कि हो या नहीं हो, लेकिन मूवीज़ में इस तरीके की लाइफ दिखाते हैं कि भाई सब कुछ अंत में शुभ हो जाता है। अगला है अ बुक जिसका टाइटल है ह्यूमन एनाटॉमी। ये बुक किसने लिखी है? तो फ्रेंड्स बात करते हैं ह्यूमन एनाटॉमी की, तो ये बुक लिखी है डॉक्टर अश्विनी कुमार द्विवेदी ने।
अगर बात हम वेदों की करें, क्योंकि यहाँ पे वेदी आ रहा है तो वेद ले लीजिए कि वेदों की बात करें तो वेदों में भी अगर हम पढ़े या कुछ हमने सुना है तो ह्यूमंस के बारे में भी वेदों में बहुत कुछ बताया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है who is the author of the book जिसका टाइटल है coaching beyond my days with the Indian cricket team. ये बुक किसने लिखी है? सही आंसर है आर कौशिक और आर श्रीधर ने फ्रेंड्स पुस्तक लिखी है जिसका टाइटल है कोचिंग बियॉन्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है who is the author of the book जिसका टाइटल है India's knowledge supremacy the new dawn. ये बुक लिखी है डॉक्टर अश्विन फर्नांडिस ने। देखिए नॉलेज से रिलेट कर लेते हैं, जब हमें नॉलेज होती है ना, जब हमें ज्ञान का भंडार है तो हम किसी भी चीज़ को जीत सकते हैं, हम कुछ भी हासिल कर सकते हैं अगर हमें नॉलेज है उस चीज़ की। तो नॉलेज को यहाँ से हमने विन से रिलेट किया है। इस बुक को लॉन्च किया है एजुकेशन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान ने, तो ये याद रखेंगे, पूछ सकते हैं कि लॉन्च किसने किया है। अगला क्वेश्चन है who is the author of the book जिसका टाइटल है braving a vital storm India's COVID nineteen vaccine story. ये बुक लिखी है दो, दो Authors ने, आशीष चंदोरकर एंड सूरज सुधीर ने। Next question, who is the author of the book Ambedkar a life. तो फ्रेंड्स अंबेडकर अ लाइफ ये बुक किसने लिखी है? शशि थरूर ने। तो देखिए अंबेडकर जी के लाइफ के ऊपर ये पुस्तक लिखी गई है। तो अंबेडकर जी को फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है। तो इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन की रूह पे काम किया था, बिल्कुल उसको जड़ से बनाया था। तो रूह से थोड़ा सा रूह हो जाएगा तो रूह हमारा जो है वो एसोसिएट हो सकता है। Who has released the book जिसका टाइटल है chief minister's diary number one. यहाँ पूछा गया देखिए इस पुस्तक का विमोचन किसने किया है, तो इस पुस्तक का विमोचन किया है रंजन गोगोई ने। इसमें असम के जो मुख्यमंत्री हैं डॉक्टर हिमंत विश्व शर्मा, उनके कार्यकाल का जो पहला ईयर था उसी का ही लेखा जोखा इस बुक में जो है वो दिया गया है। रंजन गोगोई प्रेजेंट में राज्यसभा के मेंबर हैं और ये फोर्टी सिक्स्थ चीफ जस्टिस भी रहे थे भारत के 2018 से 19 तक तेरह मंथ के लिए। Next question, who is the author of the book Revolutionaries the other story of how India won its freedom. ये बुक लिखी है संजीव सान्याल ने। तो इंडिया ने कैसे अपनी फ्रीडम देखिए हासिल करी, इसके बारे में अब तो हर जीव को पता है, ऐसा आप बोल सकते हैं कि आप हर जगह इसके बारे में पढ़ भी सकते हैं, सुन सकते हैं, तो हर जीव को पता है। तो बस जीव से बन जाएगा संजीव। ये जो है वो इंडिया के इंडिपेंडेंस का जो स्ट्रगल रहा है उस दौरान जो भी रेवोल्यूशनरी मूवमेंट्स हुए थे उन पर रिलेटेड है ये बुक।
Next question, eminent techno educationalist professor K K Abdul Gaffar की ऑटोबायोग्राफी है नाजन साक्षी, ये रिलीज़ किसने करी? तो इनकी जो ऑटोबायोग्राफी है इसे महेंद्र सिंह धोनी जी ने रिलीज़ किया। तो प्रोफेसर गफ्फार जी की जो जर्नी रही और समय के साथ एजुकेशन और स्टूडेंट्स में कैसे चेंज आया, इसके बारे में ये जो है वो बुक ये बताती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Prince Harry Duke of Sussex has released his memoir जिसका टाइटल है स्पेयर। इस बुक को जो है वो किसकी सहायता से लिखा गया है? तो देखिए प्रिंस हैरी ने बुक लिखी और ये उन्होंने किसकी सहायता से लिखी है? जे आर मोह मोहरिंगर की सहायता से। इस बुक में हैरी ने जो है अपने फादर के साथ जो किंग चार्ल्स हैं उनके साथ जो उनके रिलेशंस हैं, किस तरीके के उनके रिलेशंस अपने फादर के साथ, अपने एल्डर ब्रदर के साथ, जो भी अदर मेंबर्स हैं रॉयल फैमिली के, उसको डिटेल्स में जो है इस बुक में बताया है। तो फ्रेंड्स यहाँ होती है आज की वीडियो कंप्लीट। मैं आशा करती हूँ कि इस वीडियो से आपको नॉलेज सही पूरी तरीके से मिली होगी। और फ्रेंड्स अब आपका जो जनवरी का मंथली सी है वो कंप्लीट हो गया है। आप बाकी अदर वीडियोस देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करें, आपको सारी जो है वो वीडियोस वहाँ पे मिल जाएंगे। और पीडीएफ के लिए आप लोगों को टेलीग्राम ज्वाइन करना होगा, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और फ्रेंड्स ये ट्रिक अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करा कीजिए, क्योंकि एक आपके एक लाइक से हमें बहुत मोटिवेशन मिलती है। शेयर करें और फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं आपसे मिलूंगी अनदर इंपॉर्टेंट क्लास में। Thank you so much for watching this video.